स्केपी सेविन न्यूज नवादा, स्कूली छात्रा ने सांसद और डीम का किया घेराव. स्कूल में चापाकल वशोचाले की मान्द को लेकर छात्राएं पहुँची समाहरनालय. समाहरनालय में नवादा सांसद की चल रही थी बैठक. स्कूल में बुनियादी सुविधाओं की मान्द को लेकर आज शेहर के बालिका मध्य विध्यालय नवादा की छात्राएं समाहरनालय पहुची, जहां अनुश्रवन समिती की बैठक के बाद छात्राओं ने सांसद और जिला अधिकारी का घेराव किया. छात्राओं ने सांसद और जिला अधिकारी से गुहार गया, बावजूद अभीता के सोर किसी ने अब तक कारवाई नहीं की है। इसी से आक्रोशित होकर आज छात्राएं समाहरन आलय पहुँचकर सांसद और जिला अधिकारी का घेराव किया। छात्रों के समाहरन आलय पहुँचने पर जिलाधिकारी उधिता सिंग जमकर स्कूल के प्रिंसिपल पर बरस पड़ी। वीडियो में सपष्ट देखा जा सकता है कि जिलाधिकारी उधिता सिंग स्कूल के प्रधान शिक्षिका को मौके पर ही डांट रही है। बच्चों को सम समाजसिवी ने भी उनका साथ दिया और सांसद से उसकी गुहार लगाई। हालांकि सांसद ने जल्द ही समस्या के समाधान की बात कही। अब यह सवाल उठता है कि किस प्रकार के विकाशकार्य स्कूलों में की जाती है कि मूलभूत सुविधा भी छात्राओं को नहीं मिल पाती है अब देखना होगा छात्राओं को इस समस्या से निजात कब मिलता है नवादा से सुरेश राई की रिपोर्ट क्या बोला हो क्या होता है अचा उसी के समस्या से है अचा क्या नाम है अचा क्या नाम है ने बताए क्या जो अधियों चाप है अब हम लोग वादी तर्फ नहीं होगा है बहुत जल शब्दालिय ने शवचाले और पानी के बरता ब्रॉत बदाएगा व्यार्ट वहिज़